हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चाहिए लसी टेक्निकल में तो दोस्तों आज के वीडियो में बताऊंगा आप वाटसब में कैसे फिंगर्प्रिंट इनेवल कर सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से आपको फिंगर्प्रिंट का ऑप्श सेट किये हैं उसे अगर हटाना चाहता दीजिए और आप एक नया फीचर आया है जिसमें आप अपने वाटसब में फिंगर्प्रिंट इनेवल कर सकते हैं दोस्तों मैं इस वीडियो में फुल डिटेल बदाऊंगा आप कैसे अपने वाटसम में फिंगर्प्रिंट को लेना है और सब्सक्राइब करने वेल आइकन को और में सिल्ट कर लेना है जिससे हमारी वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं तो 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 सिंपली से अपना वाटसप ओपें कर मिलन है ओपर करने के वाद में पाल इससे इंटरस्कानाय आपको गभाट जाना है और आपको स्टेशन में जाने के बाद आपको एकांट को ऑफ्षन मिलता है जिसमें आपको एकांट को अप्षन मिलने के बाद आपको privacy का option मिलता है से आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको last नीचे लिखा है fingerprint lock तो आपको सिंगर्पेंट करना है क्लिक करने के बाद आपको इसे enable कर देना है enable करने के बाद आपके पास आ जाएगा confirm fingerprint simply से अपने fingerprint को पतलब fingerprint में ट्रच करेंगे जैसे अपनी finger को तो यह select हो जाएगा इसके बाद आपके पास option आ जाएगा automatic lock या immediately after 1 minute आपका WhatsApp यादना बंद होने के बाद एक मिनट के बाद lock होगा after 30 minute आपको जिस तरह से एक मिनट या immediately करना है तो मैं immediately कर ले रहा हूं आपको simply से आप back आ जाना है और back आने के बाद हम आपको दिखा दे रहा है जैसे मैंने यह WhatsApp बैक किया और इसके बाद मैंने फिर से open किया WhatsApp को तो यह fingerprint मेरा open आ गया तो just मेरा मतलब जैसे ही बंद होगा आपका मतलब फिंगर्फिंट आ जाएगा जैसे हम लोग तो ऐसे आप इनेवल करना चाहते हैं तो इनेवल कर लीजिए और यहां आपने WhatsApp को मतलब फिंगर्फिंट इनेवल का सकते हैं यह बहुत ही अच्छी ट्रीक है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करना हमारे चैनल में अगर नए है तो हमारे चाल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों हम मिलते हैं नेस्ट आपको यह वीडियो काम नागे